उत्तर प्रदेश में माफ्याओं का, अपराधियों का और बदमाशों का खौफ दिन पर दिन कम होता जा रहा है जब से योगी आदितनात की सरकार सत्ता में आई है तब से लेकर अब तक बैक टू बैक एनकाउंटर किये जा रही है माफ्याओं को ठोका जा रहा है और इसी के तहट कानून वेवेस्था को दुरस्त बनाने की पुर्जोर कोशिश की जा रही है योगी सरकार का मकसद है कि प्रदेश की जनता को किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना हो लूट, छिनैती, डकैती की घटनाओं पर लगाम लग सके और इसी के साथ-साथ महिलाएं जब सड़ को पंडिक लें तो बेखौफ होकर निकल सके योगी आदितनाद का ये मकसद पुर्जोर तरीके से पूरा होता हुआ दिख भी रहा है क्योंकि आप जानते ही है यूपी के अपराध ही या तो अपराध छोड़ रही है या फिर यूपी को ही टाटा बाई-बाई बोल रही है आपको बता दे चलें, ग्रेटर नॉइडा से एक और एंकाउंटर की खबर सामने आई है बताय जा रहा है कि ग्रेटर नॉइडा की इको टेक, एक बोत्माली पुलिस और एक कुख्यात बदमाश के बीच मुटभेड हुई मुटभेड के तोरान बदमाश के पैर में गोली लगी, जिसके बाद पुलिस ने उसे गिरफतार कर लिया और उसके बाद सरकारी अस्पताल में उसे इलाज के लिए भेज दिया गया है गोत्म बुद्नगर पुलिस की काफी तारीफ हो रही है, उनके इस कदम को काफी सरहानिय बताय जा रहा है और सबसे बड़ी बात इसे एक काम्याबी के तोर पर देखा जा रहा है क्योंकि जिस बदमाश को गिरफतार किया गया है, ये योगी आदितनात की माफिया वाली लिस्ट में शामित था निश्चित तोर पर माफियाओं को जिस तरीके से चुन-चुन कर सफाया हो रहा है उसी कड़ी में एक कदम आगे बढ़ाते हुए एक और सफलता गौतनम बुद्नगर पुलिस के हाथ लगी और इसी लिए उनकी सरहाना हो रही है जाच में पता जला है कि रंदीप भाटी क्यांग का सक्रिय सदस्य गुट्टू रिठोडी उर्फ बनिया है और इसी के साथ पुलिस की मुटभेड हुई जिसमें उसने पुलिस पर फारिरिंग करने की कोशिश की और जवाबी कारवाई में वो खुद घाय हो गया पताय जा रहा है कि इस गुट्टू रिठोडी के उपर कई संगीन धाराओं में मुकर्मे दर्ज है फिलाल पुलिस ने जो जानकारी दी है उसके मुताबिक इस बदमाश के पास से एक पिस्टल, 32 बोर मैं, दो जिन्दा, दो खोका कार्टूस, 32 बोर कार्टूस और घटना में यूज होने वाली एक वर्णा कार बरामत की गई है फिलाल खायल बदमाश का इलाज चल रहा है लेकिन उम्मीद ये है कि उससे उसके गिरोह तक पहुँचने में काफी मदद मिलेगी आरोपी के खिलाफ पूल से गैंक्स्टर, हत्या का प्रयास और रंगदारी मांगने जैसे कई गंभीर मुकद में दर्ज है आरोपी के अपराधिक इतिहास और बाकी जानकारी फिलाल पूलिस डुटा रही है ताकि आगे का एक्शन लिया जा सके पुल मिलाकर जिस तरीके से ये बड़ा एक्शन लिया गया है इसको लेकर अब गौतम बुद्नगर की चर्चा तो हर तरफ हो रही है लेकिन इसी के साथ लोग ये भी कह रही है कि पुलिस योगी आदितनात के इशारे पर काम कर रही है जिस तरीके से योगी डंके की चोड़ पर माप्याओं को चेताब नी देते हैं ये उसी का नतिजा है योगी आतितनात के एक धाकड बयान के साथ आपको छोड़े जा रही है फिलाद आप इस एंकाउंटर को लेकर और इस खबर को लेकर क्या राय रखते हैं कमेंट करके अपनी राय हमें जरूरते और अगर किसी ने बदमासी करने का प्रियास किया किसी बेटी को छेडने का प्रियास किया किसी की जट पे हार डालने का प्रियास किया या कई चोरी टकैती करने का प्रियास किया तो अगले चौराहे पर जाते जाते फुलिस उसको फ्रियम दबोस दी की भाग नहीं पाएगा उसको पताई नहीं लगेगा लेकिन अगले चौराहे पर इससे पहले की कुछ हो तब तक राम नाम सत्य है की बात सामने आ जाएगी संदकभीर नगर जनपद में आने वाले समय में अपना मेडिकल कॉलेज हो मैंने प्रसासन से पहले ही कह रखाया कि यहां के लिए भी जमीन चिन्नित करिये कहां यह बन सकता है बस अड़े के निर्मान की कारवाई को भी आगे बढ़ाया जा सके जहां यह हो अगर इतनी सब सुगधाएं देनी है तो उसके लिए सुरक्षा का माहूल चाहिए और इसी के लिए इंटीग्रेटेट कमाड एंड कंट्रोल सेंटर जहां पे एक ही जगह से बैठ करके एक कमरे में बैठ करके पूरे नगर और जन्पत के प्रमुकस्थानों की सीसी टीबी से एक एक जगह की जानकारी वहां पर कैद होती रहेगी रिकॉर्ड भी होती रहेगी लोग देखेंगे भी और अगर किसी ने बदमासी करने का प्रियास किया किसी बेटी को छेडने का प्रियास किया किसी की जट पे हार डालने का प्रियास किया या कई चोरी टकैती करने का प्रियास किया तो अगले चौराहे पर जाते जाते फुलिस उसको फिर्म दबोस दीती भाग नहीं पाएगा वो भाग नहीं पाएगा एक जगे से सब कुछ वहीं से उसको पताई नहीं लगेगा लेकिन अगले चौराहे पर इससे पहले की कुछ हो तब तक राम नाम सत्य है की बात सामने आ जाएगी ते कमान एन कंट्रोल सेंडर एक तो सुरक्सा का बेतर माहूल देगा और दूसरा ट्रैफिक मैनिस्मेंट के लिए ट्रैफिक के बिवस्ता कहां पे जाम है यह देखने का काम भी इसके माध्यम से ट्रैफिक पुलिस करेगी डिरेक्शन देगी कहां पे पुलिस को लगना है कैसे बिवस्ता होनी है कहां जाम है या देखने कभी एक आउसर मिलेगा नगर पालिका परिसर सच्छता के कारिक्रम की मॉनिट्रिंग भी से देख सकती है और ठीक इसके साथ ही करोना कालखंड में इंटीग्रेटर कमांड एंड कंट्रोल सेंटर की उप्योगता आपने देखी होगी तस ओप्योग करते थी एक-एक गायों में स्क्रिनिंग करने की एक-एक गाओं में क्या घजबिधियां चलने इनको देखने की, हॉस्पिटल की विवस्ता को संचालन करने की, वैक्सिनेशन के कारिक्रम की, सैनिटाइजेशन के कारिक्रम की और तमाम इने कारिक्रमों को हम लोग लेकर के चलते थे, और आज ये सभी कारिक्रम यहां पर मुझे बहुत अच्छा लगा कि संत गवीर नगर जनपद ने भी अपना ICCC बना दिया है, और उसको विवस्तित तरीके से आगे वढ़ाने के लिए कारे किया है, मैं इसके लिए यहां के जन प्रतंदियों के भी धन्यवाद दोंगा कि इन्हों ने अपनी निधी का उप्योग भी ICCC बनाने में किया, और उसका पेड़ाम है कि सुरक्सित, हल्लाबाद, सुरक्सित, मगहर, सुरक्सित, संत कवीर नगर, उनके प्रियासों से, आज यहां पर प्रसासन औ कर दो